नमाशकार सुख युगान्सी आप नमास कई आप्शन हो सकते हैं आपके सारे जो साथी मित्र होंगे मैंने मानता हूँ कि इस प्रकार के विशे पढ़ने के लिए आपके सब साथियों को अच्छा लगता होगा लेकिन आपने इस दुनिया को चूना क्रिशी के ख्षेत्र में आगे बढ़ने का ताय किया साथ क्यों किया नमाशकार सर्व सब क्रिशी सनातक शिक्षा में हमें बहुत सारे विशे पढ़ने को मिलते हैं और व्यवहारिक ज्यान मिलता है जो हमारे जीवन से जुड़े हैं मेरा जुपाउ्ट शुरू सही क्रिशी कियो रहा है इसलिए मैंने विश्य क्रिशी में प्रवेश लिया मैं आगे क्रिशी से डिगरी करने के बाद पस्वलों कि उपादबता को बल्भाने के लिए तता खीतिक में लागत कम करने के लिए काड़े करना चाहूंगी जिससे किसानों की आमदनी बढ़ाई जा सके आपने कभी सोचा होगा कि भारत क्रिशी प्रदान देश है भारत के आत्मा गाउं में बसती है उसके बावजुद भी बहुत सी सारी क्रिशी प्रदास है जो भारत इंपोर्ट करता है आप सबी क्रिशी क्षेत्र के विद्यारती हैं आज एडिबल ओईल के लिए करीब 75,000 करोड रुपीस हमारा विदेश जाता है तो आपको लगता है कि आप जो योजनाए बना रही हो तो भविश में भारत में मुठी भर भी क्रिशी प्रदावर कहीं से बाहर से लानी न पड़े उसका लिश्टिंग बनाना उस पर रिसर्च करना उस पर काम करना यह हो सकता है क्या जी सर जरूर हो सकता है यदि सारे क्रिशी से जुड़े हुए व्यक्ति अपने पूरी छमता और परिश्रम के साथ लगे रहें और खेती को आगे बढ़ाने के लिए कुछ अच्छा इनोवेटिव सोचे तो वो जरूर हो सकता है जैसा कि आपने आत्मनिर्वर भारत बनाने की बात कही है उसमें युगा को बहुत जादा प्रोशाहन मिला है जिससे वो अपना स्टार्ट अप खुल सकते हैं अपने घुट के व्यक्साइद खुल सकते हैं और जो जिसमें उनकी रूची है वो कारेवो कर सकते हैं चलिए योगांची मैं आपको बहुत सुबकामनाई देता हूँ बहुत बधाई देता हूँ आप इस क्षेत्र में प्रकेदि करें और वैसे भी हमारे देश का क्रिशिक शेत्र जादा तर महिलाओं और सवाला हुआ है पशुपालन कहो या क्रिशिक हो महिलाओं का योगदान सद्यों से हमारी यहां बहुत बड़ा रहा है लेकिन हमारी विवस्ता ऐसी है कि उसको अलग से रेकिगनाई नहीं किया जाता है आपके वहाँ आने से जुरूर किशिक शेत्र को नई ताकत मिलेगी मेरी तरब से आपको बहुत सुब कामना है धन्यवाद